Hello, this is Dhruv Lakdawala and you are watching Lakdawala. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Whiteboard Animation यानी कि लिखने वाला सॉफ्टवेयर कैसे काम करता है, वो भी बिना कंप्यूटर के अपने मोबाइल में। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और स्किप बिल्कुल भी मत करना। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Whiteboard Animation बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर टाइप कीजिए Benime. Benime टाइप करने पर यहाँ पर आपको जो पहला ऐप दिखाई दे रहा है उसको आपको डाउनलोड कर लेना है सिंपली यहाँ से। और डाउनलोड करने के बाद आपको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे नीचे इंपोर्ट प्रोजेक्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यानी कि आपने पहले से कोई प्रोजेक्ट बना के रखा होगा तो वह आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। लेकिन हमें यहाँ पे नया प्रोजेक्ट बनाना है तो यहाँ पे हमें प्लस का आइकन के ऊपर क्लिक करना होगा। ये हो जाने के बाद यहाँ पे हमें अपने प्रोजेक्ट का नाम सिलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे अपना नाम लिख देता हूँ और फिर यहाँ पे उसका रिजोल्यूशन सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पे यूट्यूब वन एटी पे सिलेक्ट रखते हैं और क्रिएट मूवी पर क्लिक करना है। ये हो जाने के बाद यहाँ पे नीचे पांच ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो पांच ऑप्शन का क्या यूज़ है अपने प्रोजेक्ट के लिए तो वो हम पहले जान लेते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है स्टिकर का। स्टिकर में यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे पाँच, add image, add S V G, animation, Giphy या फिर अनस्प्लैश। पहला ऑप्शन है ऐड इमेज का, यानी कि आप अपने गैलरी में से इमेज को ऐड कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट में। दूसरा ऑप्शन है ऐड एसवीजी, यानी कि एसवीजी फॉर्मेट में आपके पास कोई भी इमेज होगा तो वो आप अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर सकते हो। तीसरा ऑप्शन है dot J S O N file का, यानी कि एनिमेशन फाइल आपके पास ये फॉर्मेट में होगी तो वो आप ऐड कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट में। फिलहाल हमारे पास नहीं है तो हम ऐड नहीं कर सकते। चौथा ऑप्शन है गिफी का, यानी कि जी गिफी की वेबसाइट पर जाके आप जी I file को डाउनलोड करके अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर सकते हो। पांचवा ऑप्शन है अनस्प्लैश का, यानी कि अनस्प्लैश की वेबसाइट पर आप जाके हज़ारों आपको फ़ोटोज़ मिल जाएंगी, वो आप अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर सकते हो। स्टिकर्स में दूसरा ऑप्शन है ड्राइंग्स का, यानी कि यहाँ पे आपको बहुत सारी फ्री ड्राइंग्स मिल जाती है। अगर पीपल में या फिर स्कूल में जाओगे तो आपको बहुत सारी प्रो वर्जन वाली प्रो स्टिकर्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको उसको फ्री में ऐड करना हो तो यहाँ पे आप वॉच रिवॉर्ड ऐड कर सकते हो, यानी कि आप एक ऐड देखोगे तो आपको वो स्टिकर फ्री में मिल जाएगा। फिलहाल हमें फ्री का ऐड, फ्री का ही स्टिकर देखना है तो हम यहाँ पे प्लेन का स्टिकर ऐड कर लेते हैं। ये हो जाने के बाद यहाँ पे आप नीचे ये जो स्लाइडर दिख रहा है उसके हिसाब उससे आप अपने अपने हिसाब से उसकी साइज़ को बढ़ा या फिर घटा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आता है इसके तीन ऑप्शन, डिले, ड्यूरेशन और पॉज। डिले यानी कि कितने समय तक ये डिले रहेगा। पाँच सेकंड आप डिले रखोगे तो आप पाँच सेकंड के बाद ये आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे आएगा स्क्रीन के ऊपर। ड्यूरेशन यानी कि कितने समय में ये ड्राइंग होगा, ये ड्रॉ कितने समय में होगा, ये आप सेट कर सकते हो। या फिर पॉज यानी कि ड्राइंग हो जाने के बाद कितने समय तक ये पॉज रहेगा आपकी स्क्रीन के ऊपर। नीचे से आप उसे डिलीट भी कर सकते हो। और ये यहाँ पे कॉप उसका यहाँ पे एनिमेशन भी सेट कर सकते हो कि कैसे आपको एनिमेशन करना है। हमें फ़िलहाल नॉर्मली रखना है तो ये नॉर्मली रखेंगे। और तीसरा, यहाँ पे आप अपना कॉपी फॉर्म कॉपी करके अपने स्टिकर को कॉपी भी कर सकते हो, लेकिन हमें ये नहीं करना है तो डिलीट कर देंगे। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है टेक्स्ट का, यानी कि यहाँ पे अगर आपको इंट्रोडक्शन देना है, मेरे को अपना इंट्रोडक्शन देना है तो आप अपना नाम या फिर कुछ भी जो भी हो वो आप ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा है। ये हो जाने के बाद इसमें भी आप कॉपी या फिर ड्यूरेशन ये सब आप सिलेक्ट कर सकते हो। तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे बैकग्राउंड का, यानी कि आप अपने बैकग्राउंड कलर को सिलेक्ट कर सकते हो या फिर बैकग्राउंड में कोई इमेज को सिलेक्ट करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। फिलहाल हमें वाइट ही रखना है तो वाइट ही रखेंगे। यहाँ पे चौथा ऑप्शन है हैंड का, यानी कि यहाँ पे हमें कौन सा हैंड चाहिए, कौन सा हैंड ड्राइंग करते समय चाहिए, तो हमें ये वाला हैंड चाहिए तो हमने ये सिलेक्ट कर लिया। पांचवा ऑप्शन है म्यूजिक का, यहाँ से आप अपने म्यूजिक ट्रैक को या फिर अपने वॉइस ओवर को ऐड कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट में। ये हो जाने के बाद नीचे का वाला ऑप्शन एक आपको दिखाई दे रहा है प्लस आइकन का। प्लस आइकन यानी कि प्लस दबाने पर आपको यहाँ पे नया टैब ऐड कर सकते हो। यानी कि पहले टैब में अगर आपने प्लेन का इमेज दिखाया है और दूसरे टैब में आपको ट्रक का ऑप्शन, ट्रक का स्टिकर दिखाना है तो वो भी आप दिखा सकते हो। और मैक्सिमम आप यहाँ पे 10 टैब ही ऐड कर सकते हो क्योंकि ये फ्री वर्जन है। और अगर आपको प्रो वर्जन बाय करना हो तो प्रो वर्जन आप यहाँ से बाय कर सकते हो, या फिर रिवॉर्ड ऐड देख के भी आप एक नया टैब ऐड कर सकते हो। लेकिन हमें ये नहीं करना है तो उसको हम यहाँ से डिसमिस कर देंगे। ये हो जाने के बाद यहाँ से आप अगर उनको Benime App के प्रो वर्जन को सिलेक्ट लेने के लिए आपको यहाँ पे नाइन नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन रुपये में खरीदना पड़ेगा, या फिर रिमूव कर रिमूव कर सकते हो परमानेंटली लोगों को पचास रुपये देकर। उसके बाद यहाँ पर ऊपर तीन ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सेव का, प्ले का और शेयर का। प्ले करने पर आपका जो भी ड्राइंग है, आपका प्रोजेक्ट जैसा बना है वो यहाँ पे प्ले हो जाएगा। उसके बाद सेव, यानी कि सेव करने पर ये आपका प्रोजेक्ट जो भी होगा वो आपके एप्लीकेशन में सेव हो जाएगा, यानी कि Benime App में सेव हो जाएगा। और तीसरा ऑप्शन है शेयर का, यानी कि आप उसको अपने गैलरी में शेयर कर सकते हो। यानी कि मैंने अपना यहाँ नाम यहाँ पे लिख लिया और ये हो जाने के बाद मेक अ मूवी को ये क्लिक करना है तो आपका प्रोजेक्ट रेंडर होना स्टार्ट हो जाएगा। ये हो जाने के बाद आपको अपना प्रोजेक्ट गैलरी में सेव मिल जाएगा। ये हो जाने के बाद यहाँ पे आप प्ले कर सकते हो या फिर शेयर भी कर सकते हो, लेकिन हमें ये नहीं करना है। हमारा प्रोजेक्ट सेव हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोजेक्ट सेव हो चुका है। आप दूसरी बार भी इस प्रोजेक्ट को अपने यूज़ में ले सकते हो। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि और लोग भी इसके बारे में जान सके। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना और हमें हो सके तो हर जगह पे फॉलो कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।